हमारे पास आज की वीडियो का क्या है कि कार्बोहाइड्रेट के लिए कार्बन, हाइड्रोजन व ऑक्सीजन से संबंधित तथ्य सत्य होंगे। तो इसमें से कौन सा ऐसा तथ्य है जो सत्य होगा? मैं बता देता हूँ आपको कि कार्बोहाइड्रेट में जो कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन होते हैं, पहले तो ये याद रख लो, कार्बन, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन किस रेशो में होते हैं? One ratio two ratio one में। और इनकी जो सरल इकाई मानी जाती है कार्बोहाइड्रेट की न्यूनतम इकाई, वो होती है सी एच टू ओ, ये ली जाती है। तो जिसके लिए हमारा पहला कथन सत्य है। लेकिन आगे फिर अवधारणा ये आई थी कि ये सभी यौगिकों के लिए सत्य नहीं होता। तो दूसरा क्वेश्चन यही, दूसरा पॉइंट यही है इस क्वेश्चन का कि सभी उपलब्ध कार्बोहाइड्रेट इस अनुपात के अनुरूप नहीं थे। ये दोनों कथन सत्य है। तो तीसरा हमारा ऑप्शन क्या बनता है? दोनों। तो याद रखना तीसरा हमारे पास ऑप्शन क्या है? दोनों। तो ये हमारे पास क्या होगा? Correct answer. क्लियर। चलिए अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर टू की। क्वेश्चन नंबर टू क्या कहता है कि आधुनिक परिभाषा के अनुसार कार्बोहाइड्रेट होते हैं। पहला पॉइंट है कि पॉलीहाइड्रोक्सी अथवा कीटोन ध्रुवण घूर्णक यौगिक। ध्रुवण घूर्णक यौगिक का मतलब होता है optical active compound which rotate plane polarise light. घूर्णन का अर्थ होता है कि जो आपकी ध्रुवीय प्रकाश होता है उसे घुमा देता है, और इसको ऑब्जर्व कहाँ किया जाता है ये भी याद रखना, उस इंस्ट्रूमेंट का नाम है पोलैरीमीटर। याद क्या रखना है? पोलैरीमीटर। तो पोलैरीमीटर वह इंस्ट्रूमेंट है जिससे हम इन यौगिकों का पता लगाते हैं जो ऑप्टिकल एक्टिव होते हैं। तो ऑप्शन ए भी सही है, ऑप्शन बी भी सही है, तो ऑप्शन हमारा क्या आएगा? सी। क्लियर है। तो आधुनिक परिभाषा के अनुसार कार्बोहाइड्रेट होते हैं पॉलीहाइड्रोक्सी अथवा कीटोन प्लस ध्रुवण घूर्णक यौगिक ऑप्टिकल एक्टिव कंपाउंड। ये आपका जो चौथा ऑप्शन है ये कभी मौजूद है नहीं होंगे इनमें से। क्लियर। चलिए अब हमारे पास क्वेश्चन आता है थर्ड कि चीनी का एक अणु जल द्वारा अपघटित होकर कौन से यौगिक प्रदान करता है। तो देखिए चीनी जैसे ही विखंडित होती है जल के साथ एंजाइमों द्वारा या आपका किसी अम्लीय विलयन के द्वारा, तो याद रखना वो क्या प्रदान करता है? ग्लूकोज तथा फ्रुक्टोज। ऑप्शन नंबर क्या आएगा हमारे पास? बी। ग्लूकोज का फॉर्मूला क्या है? C six H twelve O six. और फ्रुक्टोज का भी फॉर्मूला क्या होता है? यही होता है। दोनों याद रखने हैं कि ग्लूकोज तथा फ्रुक्टोज के जो रासायनिक सूत्र हैं वो दोनों क्या होंगे? समान। क्लियर है। चलिए अब बात आती है नेक्स्ट क्वेश्चन की। क्वेश्चन नंबर फोर कहता है कि एक ग्लूकोज अणु में कितने जल के अणु विद्यमान होते हैं। तो देखो पहले आप लोग क्या करोगे, ग्लूकोज का फॉर्मूला लिखो C six एच ट्वेल्व और क्या लिखना है, ओ सिक्स। आपको क्या करना है, जो हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पीछे दिख रही है इसको ध्यान से देखो, फिर आप ऑक्सीजन की संख्या देख लो कि क्या वो कॉमन होने के लायक है। अगर वो कॉमन हो जाती है तो उतने ही जल के अणु हैं। क्या याद रखना है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन दोनों में से ऑक्सीजन के परमाणुओं की संख्या देख लो, जितने ऑक्सीजन के परमाणु हैं, एटम्स हैं, वो अगर कॉमन हो जाएं, दोनों में से साझा हो सकते हैं, तो उतनी संख्या आपके जलों के अणुओं की होगी। तो इसमें से आपका छः कॉमन हो रहा है, यानी एच टू ओ में से सिक्स कॉमन हो गया, तो आपके पास ऑप्शन नंबर क्या बनता है, ए। क्लियर है? तो एक ग्लूकोज अणु में कितने जल के अणु होते हैं, छः। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, चीनी के एक अणु में कितने जल के अणु विद्यमान होते हैं? तो देखो बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले आप लोगों को चीनी के मॉलिक्यूल का पता होना चाहिए। फॉर्मूला क्या होता है, C twelve H twenty two. क्या होता है, C twelve H twenty two और ओ इलेवन। अब देखो इन दोनों में से ग्यारह क्या हो रहा है, कॉमन हो रहा है, तो आपके पास यहाँ जल के अणुओं की संख्या कितनी बन रही है, ग्यारह। ऑप्शन में देखिए क्या वहाँ मौजूद है, तो नहीं है, तो ऑप्शन क्या आएगा हमारे पास, इनमें से कोई नहीं। कोई ज़रूरी नहीं है कि हमारे पास जो क्वेश्चन दिया हुआ है उसमें वो चीज़ होना, मौजूद होना ज़रूरी हो। <coughs> क्लियर? तो इनमें से ऑप्शन क्या बनता है, इनमें से कोई नहीं। क्लियर? अब आता है सरलतम कार्बोहाइड्रेट जिनका जल अपघटन नहीं किया जा सकता। कि आप लोगों से ये क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि ऐसे कौन से सरलतम कार्बोहाइड्रेट्स हाइड्रेट्स निम्न में से है जिनका हम जल अपघटन नहीं कर सकते। नंबर एक ग्लूकोज का नहीं कर सकते, नंबर दो आप राइबोज का नहीं कर सकते, नंबर तीन आप टेट्रोज का नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? ये आपके सारे कौन से कार्बोहाइड्रेट हैं, मोनोसैक्राइड हैं। क्या याद रखना है, मोनोसैक्राइड कार्बोहाइड्रेट हैं। तो हमारे पास ऑप्शन क्या बनता है इसका, डी। तो सरलतम कार्बोहाइड्रेट जिनका जल अपघटन नहीं किया जा सकता, कहने का अर्थ ये है कि जल में अगर हम मिलाएं तो वो आगे विखंडित नहीं होते, तो वो ग्लूकोज, राइबोज और टेट्रोज सभी ऑप्शन आएगा हमारे पास, ऑप्शन नंबर डी। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, सरलतम कार्बोहाइड्रेट जिनका जल अपघटन होता है कहलाते हैं, कि जिनका नहीं होता वो कहलाते हैं कि सरलतम कार्बोहाइड्रेट जिनका जल अपघटन नहीं होता वो क्या कहलाते हैं। तो देखो जिनका जल अपघटन नहीं होता वो हमारे पास कौन से होते हैं, मोनोसैक्राइड। ओलिगोसैक्राइड का जल अपघटन हो सकता है इसलिए नहीं आएंगे, पॉलीसैक्राइड का भी जल अपघटन होता है ये भी नहीं आएंगे, और सभी आपका ऑप्शन नहीं हो सकता, तो ऑप्शन ओनली क्या बनता है यहाँ पर एक ही। ऐसे कार्बोहाइड्रेट जिनका जल अपघटन नहीं होता वो क्या कहलाते हैं आपके मोनोसैक्राइड। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, कि मोनोसैक्राइड की दो से दस तक इकाइयाँ जल अपघटन के फलस्वरूप प्रदान करते हैं, वे कार्बोहाइड्रेट क्या कहलाते हैं? कि ध्यान दो कि मोनोसैक्राइड की दो से लेकर दस तक इकाई जल अपघटन के फलस्वरूप प्रदान करते हैं तो वे कार्बोहाइड्रेट क्या कहलाते हैं? तो क्या वे आपके डाइसैक्राइड कहलाते हैं, क्या वे आपके ओलिगोसैक्राइड कहलाते हैं, क्या वे आपके पॉलीसैक्राइड कहलाते हैं और क्या वे आपके सभी कहलाते हैं? तो ऑप्शन हमारे पास क्या आएगा यहाँ पर? ओलिगोसैक्राइड। क्या याद रखना आपको? ओलिगोसैक्राइड। तो ओलिगोसैक्राइड ऐसे कार्बोहाइड्रेट्स होते हैं जिनसे हमें कितनी अपघटन के दौरान मोनोसैक्राइड इकाइयाँ मिलती है जल के अपघटन के दौरान दो से लेकर दस तक। तो ऑप्शन क्या आएगा हमारे पास? बी। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि वे कार्बोहाइड्रेट यौगिक जल अपघटित होकर अत्यधिक संख्या में मोनोसैक्राइड प्रदान करें, उन्हें कहा जाता है वो मोनोसैक्राइड, ओलिगो, पॉलीसैक्राइड या डाइसैक्राइड। यानी अत्यधिक संख्या की बात आए तो अत्यधिक यानी अनेक, अनेक के लिए एक ही शब्द लगता है, कौन सा? पॉली। तो समझ जाओ हमारे पास ऑप्शन कौन सा आएगा यहाँ पर? पॉली। तो ऑप्शन नंबर क्या बनता है? सी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि निम्नलिखित कार्बोहाइड्रेट पॉलीसैक्राइड हैं कि वो स्टार्च है, सेलुलोज है, ग्लाइकोजन है या सभी है। कि निम्नलिखित कार्बोहाइड्रेट जो आपके पॉलीसैक्राइड हैं, तो देखिए स्टार्च जो होता है वो आपके पास कैसा सैक्राइड है? पॉलीसैक्राइड। सेल्यूलोज भी कैसा है? पॉलीसैक्राइड। ग्लाइकोजन भी कैसा है? पॉलीसैक्राइड। तो ऑप्शन नंबर आपका क्या बनता है? डी। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि गन्ने की शर्करा कहा जाता है कि अपवृत शर्करा, माल्ट शर्करा, फ्रुक्टोज शर्करा या लैक्टोज शर्करा। हमारे पास गन्ने की शर्करा को कहा जाता है, यानी cane sugar is known to be. Cane sugar का अर्थ है जो साधारण चीनी है, जो शर्करा है हमारी, तो उसे हम किस नाम से जानते हैं? याद रखना अपवृत शर्करा। अपवृत शर्करा का अर्थ होता है इनवर्ट शुगर। क्या बोलते हैं? इनवर्ट शुगर, यानी इनवर्जन शुगर। अच्छे से याद रखना, अपवृत शर्करा, इनवर्ट शुगर। क्यों कहा इनवर्ट शुगर? कि चीनी का अगर जलीय विलयन है उसमें से हम अगर ध्रुवीय प्रकाश को गुजारते हैं तो ध्रुवीय प्रकाश को घुमा देता है, घूर्णन कर देता है, जो मैंने पीछे क्वेश्चन बताया था, यानी ये आपकी प्लेन पोलराइज लाइट को रोटेट कर देता है, इसलिए ये कैसा कंपाउंड है? ऑप्टिकल एक्टिव कंपाउंड है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास क्या कहता है कि ग्लूकोज का रासायनिक सूत्र क्या है? तो यानी जो ये लिखा है C six H twelve O six है, C twelve H twenty two O eleven है, C five H ten O five है, या इनमें से कोई नहीं। तो ऑप्शन हमारे पास क्या आएगा? फर्स्ट, यानी सी सिक्स एच ट्वेल्व और क्या आएगा? ओ सिक्स। तो हमारे पास कौन सा है क्वेश्चन का आंसर हमारे पास C six H twelve O six, option number A.
चलिए अब आता है हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन, लैक्टोज शर्करा किस में पाई जाती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि लैक्टोज शर्करा आपकी किसमें पाई जाती है? स्तनधारियों के दूध में, ग्लूकोज से, ग्लाइकोजन से या सभी से? तो लैक्टोज शर्करा आपकी किसमें होती है? स्तनधारियों के दूध में होती है। यानी या चाहे वो पशु हैं चाहे वो इंसान हैं, उनके दूध में अगर मिलती है तो कौन सी शर्करा मिलती है? लैक्टोज शर्करा। यानी एक माँ अगर एक बच्चे को दूध पिलाती है तो बच्चा कौन सी शर्करा अपनी माता से ग्रहण कर रहा है? लैक्टोज शर्करा। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है कि स्टार्च के घटक हैं एमिलोज, एमिलोपैक्टिन या दोनों ग्लूकोज तथा ग्लाइकोजन। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि स्टार्च का अगर फॉर्मूला लिखें हम, क्या आता है हमारे पास? स्टार्च का formula C five C six H ten O five और साथ में क्या लिया जाता है? एन। क्या लिया जाता है? एन। ठीक है, तो ये हमारे पास स्टार्च का फॉर्मूला है। तो स्टार्च के फॉर्मूले में आपसे क्वेश्चन ये पूछा गया है कि घटक कौन से हैं। तो हमारे पास दो घटक होते हैं, एक होता है हमारे पास एमिलोज और दूसरा होता है एमिलोपैक्टिन। तो ऑप्शन क्या बनता है हमारे पास? सी। इसी तरीके से स्टार्च का अत्यधिक भाग, अत्यधिक का मतलब होता है जो 80 से लेके पिचासी परसेंट तक बना हो। तो स्टार्च का 80 से पिचासी प्रतिशत भाग किससे बना होता है? तो क्या याद रखना है, एमिलोपैक्टिन से बना होता है। बाकी जो बच गया कम मात्रा वाला वो कौन सा होता है? एमाइलोज या एमिलोज। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, स्टार्च का कम मात्रा वाला घटक कौन सा है? तो यानी स्टार्च के अंदर जिसकी मात्रा केवल 15 से लेकर कितने परसेंट होती है? 20 प्रतिशत। केवल कहाँ से कहाँ? 15 से 20। तो वो कौन सा होता है? एमिलोज। एमिलोज आपका कम मात्रा वाला, जिसकी मात्रा कितनी होती है? 15 से लेकर 20 परसेंट। किस में? स्टार्च में। क्लियर। अब क्वेश्चन आता है कि स्टार्च का कौन सा घटक, ये जो मैंने नाम लिखा है ये घटक है, घातक मूवी मत समझ लेना। घटक जल में घुलनशील होता है, यानी content which is soluble in water of the starch, यानी स्टार्च का कौन सा कंटेंट पानी में सोल्यूबल है यानी घुल जाता है, तो वो कौन सा होता है? कम मात्रा वाला एमिलोज। कि एमिलोज आपका स्टार्च का वह भाग है या वह घटक है जो आपका पानी में घुलनशील होता है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, इक्सु शर्करा कहते हैं किसे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, धमाकेदार और धुएंदार क्वेश्चन आपके लिए सारे, ठीक है। चलिए, तो इक्सु शर्करा कहते हैं किसे? ग्लूकोज को, लैक्टोज को, गन्ने की शर्करा को या सभी को? तो आंसर क्या याद रखना आपको, गन्ने की शर्करा को दो नाम दिए जाते हैं, एक तो कहा जाता है इक्सु शर्करा और एक मैंने आपको बताया था क्या कहा जाता है, अपवृत शर्करा। अब क्वेश्चन आता है हमारे पास, पौधों की कोशिकाओं की कोशिका भित्ति का प्रधान अवयव है, main content part of the plantae cell.
as cell membrane. तो कौन सा पादप कोशिकाओं की कोशिका भित्ति का प्रधान अवयव है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नंबर वन क्वेश्चन है। ऑप्शन क्या लगाओगे? सेलुलोज। क्लियर कि पौधों की कोशिकाओं में जो कार्बोहाइड्रेट कोशिका भित्ति का काम करता है वो कौन सा यौगिक आपका? सेल्यूलोज है। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, प्राणी शरीर में कार्बोहाइड्रेट को किस रूप में संग्रहित करते हैं? देखो भाई, प्राणी जो है वो शरीर में कार्बोहाइड्रेट को किस रूप में संग्रहित करते हैं, बताना भाई, शाबाश। बच्चों को टाइम भी देते हैं, कमेंट बॉक्स में कोई बच्चा जवाब नहीं लिखता, चाहे उसे आता है चाहे नहीं आता, फिर किताब ढूंढना शुरू कर देते हैं और देखते हैं कि बंदे ने कहाँ गलती करी है। चलिए बताते हैं कि क्वेश्चन नंबर बीस का आंसर क्या होगा हमारे पास। भाई प्राणी शरीर में कार्बोहाइड्रेट को किस रूप में संग्रहित करते हैं? तो याद रखना ग्लाइकोजन में करते हैं। तो क्वेश्चन ऐसे भी आता है कि ग्लूकोज प्राणियों के द्वारा शरीर में संग्रहित करते हैं, किसके रूप में करते हैं? ग्लाइकोजन, यानी मनुष्य खास करके। क्लियर। तो मनुष्य में या मानव शरीर में कार्बोहाइड्रेट या बची हुई शर्करा या जो ग्लूकोज बच जाता है वो किस रूप में इकट्ठा होता है, संचित होता है, संग्रहित होता है? तो याद रखना ग्लाइकोजन में होता है। क्लियर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ग्लाइकोजन कैसी चीज़ है आपकी? पॉलीसैकेराइड। चलिए आगे आता है क्वेश्चन हमारे पास, प्राणी स्टार्च किसे कहा जाता है? तो देखो भाई, प्राणियों में जो चीज़ कार्बोहाइड्रेट के रूप में ग्लाइकोजिनेसिस प्रोसेस के दौरान, क्या याद रखना है, ग्लाइकोजिनेसिस प्रोसेस के दौरान ग्लाइकोजन के रूप में जमा होता है और यही आपका क्या माना जाता है? प्राणी स्टार्च। तो ऑप्शन क्या बनता है? सी। तो हमारे पास प्राणी स्टार्च किसे कहते हैं या मानव स्टार्च पूछ ले किसे कहते हैं, तो ग्लाइकोजन को कहते हैं। आगे इससे जुड़ा हुआ क्वेश्चन जरूर आएगा जो इसके संचित के तौर पर जगह पूछता है। तो प्राणी स्टार्च प्राणियों में उपस्थित रहता है कहाँ, यानी animal starch present in animals at which point of the body और which organ of the body, यानी मनुष्य में यह जो प्राणी स्टार्च है किस जगह पाया जाता है या संचित कहाँ होता है? तो नंबर एक वही पहलवानों कहाँ होता है? यकृत में होता है। नंबर दो मांसपेशियां में भी होता है। नंबर तीन मस्तिष्क में भी होता है। नंबर क्या बनेगा फिर? ऑप्शन नंबर है डी। क्लियर। तो यानी ग्लाइकोजन हमारे शरीर में कहाँ संचित होता है या पाया जाता है? यकृत, मांसपेशियां और किसमें? मस्तिष्क। तो यकृत में कोशिकाओं के द्वारा ग्लाइकोजन में बदला जाता है, किसको? ग्लूकोज को। ये भी याद रखना, अगर क्वेश्चन यूं पूछ ले कि ग्लाइकोजन मानव शरीर में बनता कहाँ है, तो कहाँ बनता है? यकृत में बनता है भाई, ठीक है। और किससे बनता है? ग्लूकोज से बनता है या शर्करा से, ठीक है। अगर पूछ ले शर्करा का रूप कौन सा है? ग्लूकोज। अच्छा, आगे क्या आता है, शरीर में जरूरत के अनुसार एंजाइम ग्लाइकोजन को किस में विखंडित करता है? तो आंसर क्या याद रखना है, समझ गए होंगे, ग्लूकोज। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, कपास के पौधे से प्राप्त कॉटन वूल बनी होती है किससे? कि सेलुलोज, प्रोटीन, स्टार्च और ग्लूकोज। तो बेझिझक आप ऑप्शन क्या लगाओगे? सेलुलोज। तो कपास के पौधे से जो प्राप्त कॉटन वूल है यानी कपास की रुई, वो हमारे पास क्या चीज़ है? याद रखना सेलुलोज। गोंद है एक, यानी गोंद कैसी चीज़ है? इसमें अम्लीय पॉलीसैकेराइड है, स्टार्च है, ग्लूकोज है या सुक्रोज है। तो क्या याद रखोगे? अम्लीय पॉलीसैकेराइड होता है। कौन है? गोंद। चलिए हमारे पास नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है? गाय के दूध में शर्करा पाई जाती है। तो <coughs> भाई गाय के दूध में शर्करा कितने प्रतिशत होती है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और रैंडम क्वेश्चन है, पूछा भी गया कई बार। तो कितनी होती है? चार से पाँच, छः से सात, सात से आठ या पाँच से आठ। तो गाय के दूध में जो शर्करा पाई जाती है वो कहाँ कितनी पाई जाती है? चार से पाँच प्रतिशत। कई बार इस क्वेश्चन का आंसर याद रख लेना, चार से क्या लिखा जाता है? छः परसेंट भी लिखा जाता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है, आया हुआ भी है। चलिए आगे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या आता है? मानव दूध में शर्करा का प्रतिशत होता है कितना? तो मानव दुग्ध में <coughs> जो शर्करा का प्रतिशत होता है वो कितना होता है? पाँच से आठ प्रतिशत। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी शर्करा मीठी है? तो हमारे पास निम्न में से कौन सी शर्करा है जो मीठी होती है? ग्लूकोज है, फ्रुक्टोज है, स्टार्च है या सेलुलोज है? तो हमारे पास कौन सी शर्करा सबसे मीठी है? तो आपके पास ऑप्शन क्या आएगा? फ्रुक्टोज। इनमें से सबसे मीठी शर्करा कौन सी होती है? ग्लूकोज। ठीक है, तो दीमक लकड़ी का पाचन कर लेती है किस कारण? कि भाई दीमक है लकड़ी खा जाती है तो उसमें कुछ ना कुछ पाचित क्वांटिटी होगी तभी वो क्या कर सकती है उसे डाइजेस्ट। तो हमारे पास उसमें क्या होते हैं? सेलुलोज एंजाइम। अगर यूँ क्वेश्चन आ जाए कि मनुष्य घास फूस या तूड़ी नहीं खा सकता, क्यों नहीं खा सकता? वो उसे पचा नहीं सकता। क्यों नहीं पचा सकता? क्योंकि हमारे शरीर के आमाशय में सेलुलोज एंजाइम स्रावित नहीं होते। तो इसलिए लकड़ी खाने वाले, घास फूस खाने वाले, चारा खाने वाले जो भी जानवर हैं उनमें उनका पाचन आसानी से हो जाता है। किस कारण? तो आपको याद क्या रखना है, सेलुलोज एंजाइम का उनमें स्रावण होता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, आयुर्वेद में ऊर्जा के तत्कालीन स्रोत के रूप में प्रयोग किया जाता है किसे? तो यानी आयुर्वेद में जो ऊर्जा के तत्कालीन स्रोत के रूप में प्रयोग किया जाता था, बेझिझक आंसर क्या लगा के आओगे? शहद को प्रयोग किया जाता था। क्लियर? दर्पण पॉलिश में किस रसायन का प्रयोग किया जाता है? यह भी धांसू क्वेश्चन है। क्यों किया जाता है? क्योंकि वो यौगिक एक अपचायी घटक का काम करता है, यानी रिडक्टेंट एजेंट का काम करता है, ताकि आपके शीशा जो दर्पण है उसके पीछे की पॉलिश एक लंबे समय तक टिकी रहे। देखो उसके चमकीले सतह के लिए पूछ ले तो तो प्रयोग होता है सिल्वर नाइट्रेट। यानी क्वेश्चन आ जाए कि दर्पण की जो आपकी चमकीली सतह है जिसमें हम अपना चेहरा देखते हैं, तो वो सतह अगर बनानी होती है तो वो तो बनती है सिल्वर नाइट्रेट और मर्क्यूरिक नाइट्रेट से। लेकिन उसके स्थायीकरण, स्थायीकरण को कहते हैं कि लंबे समय तक टिका रहे, तो उसके लिए दर्पण पॉलिश में किस रसायन का प्रयोग होता है वो आपको क्या याद रखना है, ग्लूकोज। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, अपचायी कार्बोहाइड्रेट होते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। जितने मैंने क्वेश्चन करवाए हैं ये सारे प्लस टू क्लास के क्वेश्चन हैं, अच्छे से दिमाग में घुसे लेना भाई, ठीक है। हो सकता है कि आप लोगों को अच्छी नॉलेज हो, पर भाई मेरी तो इतनी नॉलेज है जितने मैंने आपको क्वेश्चन दिए हैं, ठीक है, क्लियर है, अच्छे से पढ़ लेना। फिर भी बता रहा हूँ आपको, एक हिदायत दे रहा हूँ आगामी एग्जामों के लिए, ठीक है। चलिए, तो हमारे पास जो अपचायी कार्बोहाइड्रेट होते हैं, अपचायी का मतलब होता है रिड्यूसिंग कार्बोहाइड्रेट्स। कैसे होते हैं, जो टोलन अभिकर्मक, टोलन रीजेंट को सिल्वर मिरर में बदल दे यानी सिल्वर दर्पण में बदल दे, फेहलिंग विलयन को लाल अवक्षेप में बदल दे यानी Fehling solution converted to red PPT. तो ऑप्शन क्या आता है, ध्यान रखना, टोलन अभिकर्मक को सिल्वर दर्पण में बदले तो वो अपचायी कार्बोहाइड्रेट होते हैं। नंबर दो, फेलिंग विलयन को लाल अवक्षेप में बदल दे तो वो आपके क्या कहलाते हैं, अपचायी कार्बोहाइड्रेट। जब दो ऑप्शन लग चुके हैं तो आपके चौथे ऑप्शन का कहीं खजाना नहीं बचता, तो ऑप्शन हमारा क्या आएगा, सी। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, अनापचे अनापचायी जो कार्बोहाइड्रेट होते हैं यानी नॉन रिड्यूसिंग शुगर्स बोलते हैं या नॉन रिड्यूसिंग कार्बोहाइड्रेट भी बोल सकते हैं, जो आपका नंबर एक टोलन अभिकर्मक का बदलाव बदलावता है, नहीं करता बदलाव। नंबर दो फेलिंग विलयन का बदलाव, इसी के साथ है भाई, ये जो पॉइंट लिखा है ये इसके साथ है, ठीक है। तो फेलिंग विलयन का बदलाव, या ऑप्शन आएगा दोनों, या डी आएगा दोनों का अपचयन न होना। तो आपका ऑप्शन यहाँ क्या लगाओगे, दोनों का अपचयन न होना, यानी अनापचायी कार्बोहाइड्रेट नॉन रिड्यूसिंग शुगर या नॉन रिड्यूसिंग कार्बोहाइड्रेट वो होते हैं जो टोलन अभिकर्मक का बदलाव, फेहलिंग विलयन का बदलाव, यानी दोनों का अपचयन न होना, यानी दोनों का कोई बदलाव नहीं होता। किस रूप में नहीं होता, अपचयन यानी रिड्यूस नहीं होते। क्लियर। तो ऑप्शन क्या बनता है, डी। बहुत रैंडम क्वेश्चन है। तो कौन सा मधुरक पदार्थ साधारण चीनी से मीठा होता है? यहाँ एक जानकारी के तौर पे बता दूं, आपके पास कुल जो क्या कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम में पूछे जाते हैं वो चार घटक पूछे जाते हैं जो हमारे पास साधारण चीनी से कई गुना मीठे होते हैं और जो एक तरह से सल्फर के यौगिक होते हैं और जो आपके शरीर में टूटते नहीं हैं, केवल जीवा के स्वाद के लिए प्रयोग किए जाते हैं, जिनको मधुमेह रोग होता है, डायबिटीज होती है। क्लियर। यानी जिस इंसान में इंसुलिन हार्मोन स्रावित होना बंद हो जाता है, कहाँ से, लैंगरहैंस द्वीपिकाएं। यहाँ एक नॉलेज की बात बता दूं आपको कि जो लैंगरहैंस द्वीपिकाएं होती है वो कहाँ पे पाई जाती है? पैंक्रियाज यानी अग्नाशय में। तो अग्नाशय में लैंगरहैंस द्वीपिकाएं होती है, वहाँ जो सेल्स होती है अल्फा बीटा गामा डेल्टा, तो वहाँ पर आपके पास अल्फा बीटा और गामा डेल्टा से चार तरह के एंजाइम स्रावित होते हैं, सॉरी हार्मोन स्रावित होते हैं। वो आपके खास तौर पर जिसमें से एक हार्मोन इंसुलिन होता है, वो इंसुलिन हार्मोन अगर वहाँ बनना बंद हो जाए तो यकृत के अंदर आकर वो ग्लाइकोजेनेसिस प्रोसेस नहीं कर सकता, तो जिसके दौरान आपके शरीर की जो शुगर है वो डायरेक्ट मूत्र के जरिए, यूरिन के जरिए शरीर से बाहर आती है, जो एक तरह से रोग धारण कर लेती है, कौन सा? मधुमेह। तो उस रोग से संक्रमित जितने भी लोग होते हैं वो कैस, किस यौगिकों का प्रयोग करते हैं? मधुरक पदार्थ का। इन्हें बोलते हैं हम स्वीटनिंग एजेंट। तो जो चीनी से कई गुना मीठे होते हैं और जीवा के स्वाद के लिए प्रयोग किए जाते हैं, लेकिन मानव शरीर में इनका विखंडन नहीं होता। तो आपसे क्वेश्चन यहाँ ये पूछा गया है कि चार बताए हैं मैंने, कौन-कौन से होते हैं वो अब आपसे यहाँ पे पहला क्वेश्चन करके फिर बताता हूँ। कौन सा मधुरक पदार्थ साधारण चीनी से मीठा होता है? तो देखो सैकरीन होती है, नंबर दो एलिटेम भी होता है, नंबर तीन है एस्पार्टेम भी होता है, ठीक है। तो हमारे पास ऑप्शन क्या आएगा? डी। तो इसमें एक और चीज़ होती है सुक्रालोस। नंबर एक सैकरीन, नंबर दो एलिटेम, नंबर तीन एस्पार्टेम और नंबर चार क्या होती है? सुक्रालोज। ये आपके चार मधुरक पदार्थ सबसे ज़्यादा प्रयोग होते हैं। क्लियर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है हमारे पास, चीनी से 500 गुना अधिक मीठा पदार्थ निम्न में से है। ये पदार्थ भी बच्चों ऐसा है जो आप हर रोज़ सुबह उठते ही प्रयोग करते हो, समझ जाओ किसमें होता है, बताऊंगा नहीं पहले मैं, आप लोगों को कमेंट बॉक्स में इसका आंसर जरूर लिखना है कि चीनी से 500 गुना अधिक मीठा पदार्थ है, एक ऐसे यौगिक में प्रयोग किया जाता है जिसका आप प्रयोग सुबह पहले अर्ली मॉर्निंग करते हो, ठीक है। तो चलिए यहाँ पर जवाब दे देता हूँ, इसका आंसर क्या लगाना है, सैकरीन। यानी चीनी से 500 से 550 गुना अधिक मीठा कौन सा घटक होता है, सैकरीन होती है। अब साधारण चीनी से 2000 गुना अधिक मीठा पदार्थ कौन सा है? तो देखिए अगर आपसे कोई कह दे कि एल है भाई 2000 का नोट और टाइम पास सबका हो जाएगा, तो यानी एल है टाइम पास सबका हो जाएगा, किस नोट से होगा? बड़े नोट से। हिंदुस्तान का बड़ा नोट कौन सा है? 2000 का। तो 2000 गुना अधिक मीठा है तो टाइम सबका पास हो रहा है, तो ऑप्शन क्या बनता है? एलीटेम। तो एलीटेम कितने गुना अधिक मीठी होती है? 2000 गुना। तो चार थी, पहली एक सैकरीन जो 500 गुना है, दूसरी आपकी <clears throat> एलिटेम कितनी है? 2000 गुना, दूसरी तीसरी याद रख लेना जो एस्पार्टेम है वो कितनी होती है? 100 गुना, चौथी याद रख लेना सुक्रालोज जो कितनी होती है? 600 गुना, ठीक है। इनमें से दो ऐसे घटक होते हैं जो आपके ठंडे और गर्म तौर पर सबसे ज़्यादा प्रयोग होते हैं। ठंडे में कौन सा होता है? 100 गुना वाला, गर्म में ज़्यादा कौन सा होता है? 600 गुना वाला। ये दोनों भी अच्छे से याद रखने हैं, क्वेश्चन ये भी पूछे जाते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन और लास्ट क्वेश्चन आज की वीडियो का, किस मीठे मधुरक पदार्थ को ठंडे पेय पदार्थों में प्रयोग किया जाता है? तो मैंने अभी बताया है, जो आपका सौ गुना अधिक मीठा होता है वो कौन सा होता है? एस्पार्टेम। तो एस्पार्टेम का प्रयोग कैसे मधुरक पदार्थों में प्रयोग किया जाता है? ठंडे पेय पदार्थों में। इन्हें हम गर्म पेय पदार्थों में प्रयोग नहीं कर सकते क्योंकि ये एक तरह से आपके डीनेचर्ड हो जाएंगे, ठीक है। और एक बात याद रखनी है कि जो गर्म पदार्थों में प्रयोग होते हैं वो कौन सा होता है? वो होता है सुक्रालोस। वो कौन सा होता है? सुक्रालोस। सुक्रालोस कितने गुना अधिक मीठा होता है? 600 गुना अधिक मीठा होता है। चलिए अभी आज की वीडियो यहीं तक थी और कल एक नई वीडियो के साथ ज़रूर मिलेंगे आपसे और बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इसी तरीके से लेके आएंगे। भाई ये एक बात फिर से कहना चाहता हूँ, बाय रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, अगर किसी ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, कब? जब वीडियो अच्छी लगे तो, ठीक है। और वीडियो को लाइक ज़रूर करना, कब? जब अच्छी लगे तो, ठीक है। और शेयर भी ज़रूर करना, ठीक है। तो आज के लिए भाई इतना ही। चलिए।